तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले क्वेश्चन को देखो। बेसिकली इसमें क्या कर रहे हैं कि देखो अब इसमें एक, अ, जेईई मेंस के 2019 का क्वेश्चन है। तो energy required for satellite H above the earth surface की अर्थ की रेडियस इतना है इज ई वन। मतलब अगर एक सैटेलाइट है, ये देखना समझना इस क्वेश्चन को, अगर एक सैटेलाइट है तो इस सैटेलाइट, ये सैटेलाइट ये जो है ये अर्थ है और अर्थ के सरफेस से कुछ यहाँ पर कुछ हाइट, ये, ये आर्बिट है, तो ये आर्बिट है, ऐसे सैटेलाइट चक्कर लगा रहा है। तो ये जो हाइट है यहाँ से अगर मैं एक सैटेलाइट को पॉइंट ए से पॉइंट बी तक लेके जाता हूँ तो मुझे कितनी एनर्जी की ज़रूरत है, ई वन, और ये हाइट कुछ एच है, this height is H already mention, this is the radius R और इस अर्थ का मास एम है और ये जो है अर्थ है, अर्थ का सेंटर है। तो पहली तो स्टोरी ये है। दूसरी स्टोरी ये है कि अगर कोई सैटेलाइट है, ये आर्बिट है, तो इस आर्बिट में अगर मूव कर रहा है तो उसकी आर्बिटल वेलोसिटी वी नॉट होगा, तो इसमें जो काइनेटिक एनर्जी है वो काइनेटिक एनर्जी ई टू के इक्वल है, ठीक है। तो अब देखो अगर ये हाइट अगर मैं चेंज करूंगा तो ऐसा पॉसिबल है ई वन और ई टू आपस में इक्वल हो जाए, तो उस हाइट की वैल्यू निकालो व्हेन ई वन बराबर हो जाए ई टू के, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे ये निकालना पड़ेगा कि अगर कोई सैटेलाइट है और अर्थ के सरफेस से मैं एच हाइट तक ऊपर लेके जाता हूँ तो मुझे कितनी एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी। तो एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी that is work done by conservative force, work done by the conservative force is equal to work done is equal to that is energy E one is equal to change in potential energy. तो ये कंजर्वेटिव फोर्स देखो अब सैटेलाइट को नीचे पुल करेगा तो ये जो work done by external agent आएगा, तो by external agent, I hope कि ऐसा सवाल बहुत बार आप किए होंगे। तो work done by external agent is equal to plus change in potential energy. तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, तो potential energy final minus potential energy initial. तो पोटेंशियल एनर्जी फाइनल कितना होगा, minus G M mass of the satellite, mass of the radius और R plus height H minus initial potential energy minus G M, जब अर्थ के सरफेस पे सैटेलाइट था तो आर। तो ये बेसिकली क्या है, that is the E one. तो ई वन को और अच्छे से अगर मैं लिखूंगा तो यह जाएगा माइनस जी एम, चलो इसको यहीं पे रहने देते हैं, ये बेसिकली हमारा क्या है, ई वन की वैल्यू है। तो अब इसको मैं इक्वेशन फर्स्ट बोल देता हूँ कि ई वन इतनी एनर्जी की ज़रूरत है, work done by external agent to carry the satellite. एक सैटेलाइट को ले जाने के लिए हमें एक्सटर्नल एजेंट को इतना काम करना पड़ेगा। चाहो तो और इसको और स-, दूसरी अगेन आप सॉल्व कर सकते हैं इसको। अगेन काइनेटिक एनर्जी सैटेलाइट की क्या होगी बोलो, kinetic energy is equal to half m orbital velocity v square that is E two. तो यहाँ से तुम देखोगे तो ई टू की वैल्यू, तो ई टू जब तुम कैलकुलेट करने जाओगे तो इस ई टू की value half mass of the satellite, orbital velocity का फार्मूला क्या होता है, तो ऑर्बिटल वेलोसिटी हम सबको पता है जी एम और एम, यहाँ पे ऑर्बिटल वेलोसिटी जो होती है किसी भी सैटेलाइट की, तो उसको मैं बड़े आराम से निकाल सकता हूँ। तो ऑर्बिटल वेलोसिटी जी एम और R plus H under root है, तो इसका स्क्वायर चढ़ जाएगा यार, ठीक है ना। तो ऑर्बिटल वेलोसिटी ये सबको आना चाहिए। तो ये फाइनली इसको देखोगे तो ये आ जाएगा जी एम एम स्क्वायर हट गया two R plus H, that is equation number two. तो ये टू आर प्लस एच ये आ गया इक्वेशन नंबर टू। अब क्या करना भाई, सिंपल सी बात है, कंडीशन कर रहे हैं कि ए वन ई टू बराबर है तो हाइट निकालो। तो एक काम करता हूँ मैं, ये ई वन ई टू आपस में इक्वल कर देता हूँ, equate equation first and second. तो चलो फर्स्ट और सेकंड को मैं बराबर कर देता हूँ। तो इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड आपस में इक्वल है, मतलब ई वन बराबर है ई टू के। तो ई वन की वैल्यू क्या है, ई वन की वैल्यू है, देखो यहाँ से जी एम एम अगर कॉमन ले लोगे ई वन में से आर, ई वन को मैं लिख लेता हूँ, तो जी एम एम कॉमन ले लिए तो one minus G M M, और यहाँ से आर कॉमन नहीं ले सकते क्योंकि आर यहाँ पे ऐसे नहीं है। तो जी एम एम अगर कॉमन ले लिए तो ये वन अपॉन आर और जी एम एम यहाँ से उठ के कॉमन आ गया, तो फाइनली बचा कितना, इस चीज़ को तुम देखो तो one is equal to R plus H that is the E one, और बराबर होगा ई टू के G M M is equal to R plus H two times. तो फाइनली अब कुछ नहीं है, इन दोनों को अगर मैं सॉल्व कर लूँगा तो मुझे मिल जाएगा एच की वैल्यू। तो जी एम ने जी एम को काट दिया और ये आ जाएगा आर प्लस एच और माइनस आर, और ये आ जाएगा आर, आर प्लस एच, और यहाँ से तुम्हें मिल जाएगा one two times R plus H. तो R plus H R plus यहाँ से ख़त्म हो गया, आर यहाँ से ख़त्म हो गया, तो एच की वैल्यू आ जाएगी आर बाई टू। तो वो स्पेशल हाइट है जहाँ पर ले जाने में, और फाइनली इसका न्यूमेरिकल वैल्यू अगर कैलकुलेट करोगे तो इस न्यूमेरिकल वैल्यू से एच की जो वैल्यू आ जाएगी, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी six point four into ten की पावर फाइव है, किलोमीटर है। तो फाइनली सिक्स पॉइंट फोर मीटर होता है ना, सिक्स पॉइंट फोर यहाँ से तुम देखोगे तो फाइनली ये सिक्स पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर थ्री किलोमीटर। तो यहाँ से तुम देखोगे तो थ्री पॉइंट टू इंटू टू से डिवाइड कर दोगे तो टेन की पावर थ्री, तो थ्री पॉइंट टू इंटू टेन की पावर मतलब ये देखोगे तो थ्री पॉइंट टू किलोमीटर, सब कुछ किलोमीटर में है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये डी ऑप्शन हम लोग का मैच कर जाता है। तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा ये सवाल।